हारत विविदता का दर्पर एकता की पूरत और लोक तंत्र की जननी यहां गणतांत्रिक विवस्थाओं के उदाहरण है विदों में वैशाली की गणपश्चत के उद्गोचों में आजारे जानक्य के अर्धशास्त्र में उत्तरा मेरूर के शिला लेखों में वर्णित जोल सामराजी की पंजायत विवस्था में उनकी गणम और मार्यम विवस्था में, भगवान पस्विश्वर की अनुभव मंदपम की धारणा में, गण, सभा, गणपती, समिती, लोकपाल जैसे शब्द भारत में हजारों साल से अस्तित्व रखते हैं, स्वरूप बदलता रहा संसकार नहीं, बदलते समय के साथ भारत बना विश्व का सबसे विशाल लोकतत, जिसका साक्षणी बना हमारा संसक्धावन, करीब एक शताब्दी पहले, 1927 में, आपनिवेशिक हितों के लिए एक काउंसल हाउस बना, देश आजाद हुआ, ये भारत की संसक्धावन, यहीं पर हमारा संविधान रचा गया, आज यहीं से लोकरभा के 545 और राजिस अभा के 245 सदस से भारत के नागिकों का प्रतनिधित्व करते हैं, विशार विमश्ष की तंदरुस्त प्रक्रिया से देश को दिशा दिखाती है ये गोल आकार संसक्धावन, इतिहास की कई अभूत पूर्व उपलब्धियों का सा सक्षी संसत भावन, समय के साथ यहां पर्याप्त जगर और सुविथाओं का अभाव होने लगा था, आधुनिक तक्नीक का क्रियान वयन चुनोती पूर्व हो रहा था, ऐसे में विगत कई दशकों से कई सरकारों ने नए भावन की आपशक्ता को महसूस किया, अबर इसे स साकार करने का सहस किया गया, माननिय प्रुथान मंत्री नरेंद्र मोदी के नित्रित्व में और 10 दिसंबर 2020 को संसत के नव निर्मित भावन की आधारशिला रखी गई, थाली वर्ष से भी कम समय में 65,000 वर्ग मीटर में पहले इस भावन का लगभग 60,000 श्रम वीरों द्व भारतियों द्वारा भारतियता के विचार से ओतपोत भारत के संसत भवन के निर्मान का शुवारम हमारी लोकतांत्रिक परंपराव के सबसे एहम पड़ाव में से एक है नए भारत के हल नागरिक की आकांग्शाओं और उज्ज्वल भविष्चे को समर्पित संसत के नए भवन का निर्मान मौजूदा संसत भवन के प्रांगण में ही किया गया है आने वाले समय में संसत के नए और मौजूदा भवन एक दूसरे के पूरत होंगे इस भवन में प्रवेश के चैद्वार हैं जो भारतिय सब्हता के अनुसार प्रकृती को अपनी गृतर यताब एक्त करते हैं मकर और हंस यानी जल को नमन शारदुल और गर्व यानी नभ को नमसकार अश्वत और गज यानी धल को प्रणाव संसत के नए भवन का नया विराद लोगसभा कक्ष जो राश्ट्री पक्षी मोर से प्लेरित है इसका आखा मौझूदा लोगसभा से लगखग दोगना बड़ा है नयार राज्यसभा कक्ष राश्ट्री पुष्ण कमल से प्लेरित है जिसका आकार भी मौझूदा राज्यसभा कक्ष से लगखग देड़ गुना बड़ा है लेभवन देश की जैनता को समर्बित है इसलिए लोगसभा और राज्यसभा में जैनता के स्वागत के लिए विशाल दर्शक पीखा का निर्मान किया गया है अत्याधुनिक डिजिटल उकर्म दोनों सदनों की सुविधाओं को नया आयाम देते है यहाँ सदन की कार्यवाही को विभिन भाशाओं में सुना और पढ़ा जा सकता है सदस्यों के लिए बायोमेट्रिक की सुविधा है बोटिंग के परिणाम और सदन की कार्यवाही के प्रसारण के लिए विशाद मल्टी मीडिया डिस्प्ले आटोमाटिक क्यामरा कंट्रोल और पमान सेंटर का भी निर्मान किया गया है यह नया स्मार्ट भवन पूरी तरह से पेपरलेस है इस भवन के एक भाद में लोकसभा है दूसरे में राज्यसभा और इस भवन का केंद्र समर्पित है हर भारतिय को जिनके लिए सेंट्रल फॉयर में बना है संविधान कक्ष जहां वे भारत में लोकतंत्र के अतीज से पर्तमान की यात्रा का अनुभव कर सकते हैं यहीं भारत के संविधान की डिजिटल प्रतिरूपी भी रखी गई है इसी सेंट्रल फॉयर में उपर की त्रिकोनिय च्छत से सूरे की किर्णे ब्रह्मान्द का भ्रमन करते हुए फेंडिलम ग्लोक पर गिरती है यह किर्णे बर्गत के बिल को नहलाती है और सदस्यों के लिए निर्मित कक्ष, पुस्तकाले, भोजन कक्ष में फैल जाती है आद्म निवर्भर भारत के ब्रतीक इस भवन के निर्मान में भारत के हर भाग ने अपनी भागीदारी निभाई है कहीं महराश्र की सागौन की लकडी सजी है उनी से दोनों सदन में अशुक चक्र भी बना है कहीं राजस्थान का शांदार स्टोनवर्ग कहीं उत्तर प्रदेश की कालीन पिछी है कहीं ध्रिकुरा की बैम्बू वुड फ्लोरेंग वही सपेद मार्बल गुजराँच से आया है एक भारत श्रेष्ट भारत की भागना से प्रेदित सभी वर्गों प्रांतों ने मिलकर बनाया है ये भावन्थ ये भावन्थ एको फ्रेंडली होने के साथ साथ भूकम रोधक भी है सब्त्रा सौ से अधिक दरवाजे खिरकिया है साढ़े तीन किलोमीटर बंबे बिल्दिंग कोरिलोस है ये भावन्थ विकास और विरासत का अध्भुद संगम है एक तरफ यहां सुरक्षा और सुविधा के लिए स्मार्ट फीचर्ज और स्मार्ट एक्सेस की विवस्था है वही भारत की प्रागीन कलाओं का अध्भुद ये की करणती है तो नया भावन आत्मन्दिर भर भारत के निर्मान का गबा बनेगा पुराने संसक भावन में देश की आवश्यक्ताओं की पूर्ती के लिए काम हुआ तो नय भावन में 21 सरी के भारत की आकांशाय पूरी की जाएगी नय भारत के आत्म विश्वास को बढ़ाता विकसित भारत के संकल्प को गती देता ये है हम भादतियों का संसर्भवन झाल